जहिन नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी श्वागत आपके अपने यूटूब चैनल फॉजी में आपको बताने वाला हूं सबसे ज़्यदा फाइदा किन बच्चों को नुक्सान होने वाला है दोस्तों अगर आप भी चाहते हो कि आपको नुक्सान नहीं हो तो इस पर को बस्तों सबसे ज़्यादा लेना तो सबसे ज़्यदा मेरिट के रूल होते उसमें चार से पान्च रूलेन किया जाते इस अगर आपके नंबर सेम हो गए उसके बाद में जो दूसरा इसका रूल होता है वो होता है एज फिर A भाग B भाग यानि A और B भाग और उसके बाद में अलफाबेट यह चार रूल होते हैं इसके आदार मेरिट बनती है तो दोस्तों कई बार ऐसा हो जाता है कि नंबर भी से इसमें एक्जाम देते हैं तो यहां बहुत खतरना की लेवल का हुता तो बहुत बचों के से नंबर वहरते हैं मैफ की तैयारी जिनके सब से थे उनको सब ज़्यादा फाइदा होने वाला है तो आपको सब ज़्यादा फोकुस करना है वह करना मैफ पर इसके बाद med poisoning तो आपने med प्वोक्स कर्ण लिए और इसे के लिए हो जाएगी घारंटी मेरी आपको सब से ज्यादा किस पर फॉकुस करना मेथ पर क्योंकि ए भाग और भी भाग यह मेरिट में भी कंपीट करते हैं आपको मेरिट में भी मज़द करते हैं अगर आपके नंबर सेम हो जाते हैं और नहीं भी होते तो से जीडी में जितने भी बच्चे आज तक जोईन के हैं उन सभी से पूछ लेना कि से जीडी की जो मेरिट बनती है उसमें 90% मैं बोलड़ा हूं 99-0% डिपेंड करता आपकी मेरिट और रिजनिंग अगर आपकी मेरिजनिंग कमजोर है तो आप से जीडी कंप्लेट नहीं कर प अगर आपने मेरिट पकड़ ली तो इसनिंग आपके इसे कंप्लीट हो जाएगी क्योंकि मेर्ट से बहुत सारा सेम साइज पर्टिकुलर रहता इसनिग में इसलिए अगर आप चाते हूं कि आपको सब बेस्ट आपके लिए तो मेरिए बहुत सारे बच्चे को बोलते हैं क लेकिन आपको उसके अलावा भी अपने बुक से सरपचाए करने हैं कैसे भी करके आपको मेहत ओरीजलिंग स्ट्रों Garnam करनी है जिस बच्चे के मेहत ओरज्व जाएगी इसका सेलेक्षन पका हो जाएगा यह गारंटी मेरी तो इन सब्जेट को आपको सबसे ज़्यादा तयार करना उसके बाद में फोकस करना हिंदी को खास सब्जेट नहीं के लिए क्योंकि बहुत कम लेवल है और आप सभी के लग बगलबू बच्चों के सेम से नमर आते हैं हिंदी में ज्यादा पिछड़ता नहीं गोई भी सबस तो इसलिए अगर आपको फाइदा हो तो क्या करना है में तो पर फॉकस करना है दोस्तों जैहन